हम जो एक धान भी ले पाएंगे, चाहिए मेरे बाप और जले हैं फढ़ने वाले लड़के हैं, हम आठ बीगे के दान सर्थ कल तिला की यहां पर लखे हुए हैं, यह देखी हैं, हम चार दिन तोड़े सर्थ हमको जा के टोकर मिला, वह वहां लगाया गया सर्थ, खुछतर ख लेने के लिए आया थे सर्थ, उसी दिन ये चार बुरी धान जो है कि कसा गया था, पंदरे किंटा, दस-बारा बुरी होगा सर्थ, उससे जादी कुछ भी नहीं हुआ है, यह आलोग चौबे हैं सर्थ, फोन नहीं रिसिप कर रहे हैं सर्थ, इनको नहीं लेना चाहिए सर् आपको परिशान होने के ज़रुवत नहीं है, इस प्रभारी के खिलाफ हम कारवाई करने हैं और दूसरा प्रभारी अभी आदा गंटे में आप पहुंच रहे हैं, आपका खान अभी तत्काल खरीजा जाए, जी सर्, आपको पढ़ते लिखते हैं सर्थ, पैसे लेकी प्रभारी आ रहा है, जितना भी आपका धान और दूसरे के सानों का धान है, आज ही खरीजा जाएगा, आपका भी धान या रखा होगा है, तो इस प्रभारी को हम बतलवा भी रहें, कल से नया प्रभारी मिल रहा है, कल से पूरी तरह सुचारू हो जाएगा, इसका प्रभ आप रुको में खुडी आरा आप तुमों के पागे पताएं तर विना खाय भी तर तीस किलो मेटर दूर से सर आया है उदर आम उस जंजट छोड़के आएंग चले टोकन मिल गया हम बेज के चले मेरा सुर एक्जाम है नो तारीक सी चले उसके लिए में माफिय चामगा को दिक्कत हुई लेकिन आपका भी समाधान हो जाएंगा ठीक है आदा गंटे मागर नहीं आता है मुझे आप पताएंगा और आपका टोकन भी कल आपको मिल जाएगा अभी नया प्रोहारी आ रहा हो सकता है आज ही दे दे लिकिन उसका भी डियस्टी नहीं लग रहा हुआ तो हो सकता है आपको कल बुलाएंगा आप भी थोड़ देर रुख जाईए हो सकता आपका भी समाधा ना भी होजाएंगा अभी करवा दे रहे हैं अभी करवा दे रहे हैं और इसे परिशान ना तो है आप समय का समाधान है